हेलो दोस्तों, ssc chsl की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छी खबर है। chsl 2020 का जो पेपर है प्री वाला, वो बहुत जैसे तैसे हुआ, छह महीने के गैप पे तो पेपर ही निपटा है। और फाइनली इसका जो हमारे रिजल्ट एक्सपेक्टेड था 30 नवंबर को, लेकिन रिजल्ट एसएससी ने पहली बार ऐसा कोई रिजल्ट होगा शायद उसकी हिस्ट्री में जो उन्होंने अपने टाइम से एक महीने पहले रिजल्ट दिया है। मतलब एसएससी एक ऐसी संस्था जो रिजल्ट देती है तीन तीन साल के गैप पे, उसने पहली बार एक रिजल्ट ऐसा है जो एक साल एक महीने पहले ही दे दिया। तो इसके लिए एसएससी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो ssc chsl 2020 में टीयर वन में जो बच्चे क्वालिफाई किए हैं उनकी लिस्ट आ चुकी है। मैं अपने Telegram Channel पे भी डलवा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डलवा दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं कि आपका नाम लिस्ट में है कि नहीं है। cutoff भी आ चुकी है, जैसे मैंने पहले ही बोला था कि चाहे chsl का पेपर हो चाहे cgl 2020 tier 1 का पेपर हो, उनकी cutoff जो है 140 के आसपास रहेगी, 140 के आसपास cutoff रहेगी। तो जनरल की जो cutoff है वो 141.88 यानी कि अप्रोक्स 142 मार्क्स गई है। इसी तरीके से ओबीसी की जो cutoff है वो लगभग 140 मार्क्स गई है। अगला जनरल में 8000 के स्टूडेंट लगभग क्वालिफाई किए और ओबीसी में लगभग 11000 स्टूडेंट क्वालिफाई किए। टोटल सारी कैटेगरी मिला के इन्होंने टीयर वन में 45,000 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया, मतलब ये 45,000 कैंडिडेट जो है ये टीयर टू का पेपर देंगे। अभी इन्होंने मार्क्स रिलीज नहीं किए हैं, तो मार्क्स की डेट भी इन्होंने दी है कि 5 नवंबर को, यानी कि आज से जस्ट एक हफ्ते के बाद ये chsl Tier 1 के मार्क्स भी अपनी वेबसाइट पर अपलोड करवा देंगे। अगर वो मार्क्स आ जाने के बाद जो है ये जो फैसिलिटी है आपकी 5 से 25 नवंबर तक, 25 नवंबर तक रहेगी। दूसरी बात कि chsl का टीयर टू का जो पेपर है उसकी भी डेट इन्होंने दे रखी है, तो ये शेड्यूल इन्होंने कर रखा है 9 जनवरी को अगले साल 2022 में, ठीक है। टेंटेटिव डेट है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। तो 9 जनवरी को इसका पेपर है। तो लगभग लगभग आपके पास 2 महीने का टाइम है टीयर टू के एग्जाम में chsl के, और लगभग लगभग टीयर जो आपका ssc cgl Tier 1 का रिजल्ट है वो उन्होंने जो है क्या बोल रखा है 11 दिसंबर को। तो अगर ssc cgl Tier 1 का रिजल्ट भी ये एक महीने पहले दे दे, मतलब कुछ दिन बाद दे दे, तो बच्चों को ये कंफर्म हो जाएगा कि हमें अपना chsl Tier 2 की भी तैयारी करनी है डिस्क्रिप्टिव की, और एसएससी, ssc cgl के टीयर 2 मेंस की भी तैयारी करनी है, क्योंकि उसमें भी लगभग 2-3 महीने का समय बाकी रहेगा। तो जो बच्चे अभी तक तैयारी नहीं कर रहे थे वो सीरियस हो जाएं और आपके जो रिजल्ट आ गए उसके बेसिस पे आप अपनी तैयारी को आगे मूव फॉरवर्ड करें, ठीक है। धन्यवाद भाई, बाय।